नमस्कार, आप News4nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ युवराज। CM nitish kumar एक बार फिर से जनता के दरबार में अपनी चौपाल लगाएंगे। एक बार फिर से CM nitish kumar जनता की तमाम समस्याओं का निवारण करने की पूरी चेष्टा करेंगे और यह सुनिश्चित करेंगे कि उनके सुशासन काल में जनता को किसी भी परेशानियों का सामना ना करना पड़े। इसको देखते हुए CM nitish kumar का आज जनता का दरबार कार्यक्रम है और तमाम तरह की जो समस्याएं हैं वह सीएम नीतीश के सामने मुखातिब रहेंगी। जितने भी लोगों ने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराया है वह CM nitish kumar से आज फेस टू फेस मिल सकेंगे और उनसे अपनी समस्याओं को साझा कर सकेंगे। आपको बता दें कि आज जनता के दरबार में मुद्दा नल जल का रहने वाला है। यही नल जल प्रोग्राम जो CM nitish kumar की एक महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है, इनमें हुई तमाम गड़बड़ियों को आज CM nitish kumar सीधे सुनने वाले हैं और उसका निवारण करने के लिए तमाम अधिकारियों को तमाम तरह के निर्देश देने की भी उनकी पूरी चेष्टा रहेगी। देखिए हमारे इस रिपोर्ट में आखिर CM nitish kumar नल जल योजना के अलावा किन किन विभागों की समस्याएं सुनने के लिए आज जनता से फेस टू फेस मुखातिब होने वाले हैं। जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार माह के तीसरे सोमवार के लिए तय दो दर्जन से अधिक विभागों से जुड़ी समस्याओं को आज सुनेंगे। इसके लिए पहले से लोगों ने रजिस्ट्रेशन करा रखा है। हर सोमवार को मुख्यमंत्री करीब डेढ़ सौ लोगों की शिकायतें उनसे व्यक्तिगत रूप से मिलकर सुनते हैं। मुख्यमंत्री से मिलने के लिए लोगों का patna पहुंचना सुबह से ही शुरू हो गया था। मुख्यमंत्री आमतौर पर सुबह दस बजे से लोगों से रूबरू होना शुरू करते हैं। यह सिलसिला दोपहर बाद हर फरियादी से मिल लेने तक जारी रहता है। यहां तक कि जनता दरबार में मुख्यमंत्री से अपनी शिकायत बताने के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराना जरूरी है। रजिस्ट्रेशन के बाद अपॉइंटमेंट मिलने पर ही आप मुख्यमंत्री से मिल सकते हैं। सीधे जनता दरबार में चले आने वालों को प्रवेश नहीं दिया जाता है। जनता दरबार में मुख्यमंत्री से मिलने के लिए रजिस्ट्रेशन करना तो पड़ता ही है। रजिस्ट्रेशन के वक्त आपको अपना नाम, पिता पति का नाम, आधार नंबर, लिंग, जन्म का वर्ष, ईमेल और मोबाइल नंबर जैसी जानकारियां देनी होती हैं। इसके अलावा ओटीपी के जरिए रजिस्ट्रेशन पूरा होने के बाद अपनी शिकायत के बारे में भी संक्षिप्त रूप से जानकारी देनी होती है। कोविड गाइडलाइन के कारण जनता दरबार में एक बार में सीमित लोगों को ही फिलहाल बुलाया जा रहा है। मुख्यमंत्री जिन विभागों की समस्याएं सुनेंगे उनमें ग्रामीण विकास, ग्रामीण कार्य, पंचायती राज, ऊर्जा पथ निर्माण, लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण, कृषि सहकारिता, पशु एवं मत्स्य संसाधन, जल संसाधन, लघु जल संसाधन, उद्योग, गन्ना उद्योग, नगर विकास एवं आवास, खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण, परिवहन, आपदा प्रबंधन, पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन, योजना एवं विकास, पर्यटन, भवन निर्माण, सूचना एवं जनसंपर्क, वाणिज्यिक कार्य एवं सामान्य प्रशासन विभाग शामिल है। तो माह का तीसरा सोमवार है, इसको देखते हुए CM nitish kumar एक बार फिर से जनता के दरबार में पहुंच चुके हैं और फिर तमाम जितनी भी समस्याएं हैं वह सीधे जनता से सुनेंगे, फेस टू फेस रूबरू होंगे और दो दर्जन से अधिक विभागों की समस्याएं आज CM nitish kumar जनता से सुनने वाले हैं। आपको बता दें CM nitish kumar का यह कार्यक्रम 10 बजे के आसपास शुरू होता है। उसके बाद जितना हो सके अधिकतर 150 लोगों से CM nitish kumar रूबरू होते हैं, उनकी समस्याओं को सुनते हैं और कोशिश करते हैं कि उनकी समस्याओं का निवारण सीधे जनता के दरबार से ही कर दिया जाए। मगर आज यह सुनिश्चित कर दिया गया है कि दो दर्जन से भी अधिक विभागों की जितनी भी समस्याएं हैं उसको सुनने के लिए CM nitish kumar जनता के सामने रूबरू रहेंगे। तमाम खबरों पर बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4nation. नमस्कार।